हालो फ्रेंट वेल्कम टू मैं नीग वीडियो और आप देखें इंफोर्मेशन भाई बीशिक और मैं हूँ आपका इंफोर्मेशन एक्सपर्ट हम आपके लिए लाते हैं नर्सिंग से जोड़ी सभी तरह की इंफोर्मेशन सबसे पहले तो अगर आप हमाई चैनल पर नहीं हैं तो फ्रीज चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे पहले इस लिए बीशिक पर नर्सें परमेशन परमेशन प्रीज प्रीज पर प्रीज एर्ट पर एट्ट जरनल शॉस्पितल आप नाइवली तमिलनाडू नेम आप दी पोस्ट नंबर ओव वेकंसी रिजर्विशन पेई अजुकेश्ट कोनिफिकेशन हम आगे देखेंगे अपमाई साथ वीडियो में बने रहें वेरिस पोस्टे चलते हैं देख लिए ते स्टाफ नर्स के लिए इसमें क्या पॉर्षटी है इसमें पोस्टे हैं इसमें पोस्टे हैं इसमें पोस्टे हैं अपको यह जो रहेगी 25,000 पर मांथ फीमेल अससेंटे के लिए टोटल बाई स्टेस्स में रहने वाली हैं अनेजर के टिगरी के लिए 11,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 और इसमें पूर्फ बी टी के लिए एक इंक्लूड है सेम संथ हैं रहेगी इसमेंशल कौलिफिकेशन देख लिए हैं हम लोग आपने वन येर परामेडिकल सर्टिफिकेट कोर्स नर्सिंग असिस्टेंट या मल्टी पॉर्पर्पस हॉस्पेटल वर्कर का करा हो और आपका अप्रूव्ड हो बाइस से तो आप इसमें अप्लाइ कर सकते हैं यह दोनों ही मेल और फीमल असिस्टेंट के लिए हैं थर्ड जो पोस्ट है वो है मैटनेटी असिस्टेंट के लिए इसमें टोटल पांच पोस्ट है रहने वाली हैं अन्रिजब के लिए चार ओवी सी एंसेल के लिए एक सेल्पी इसमें सेम रहेगी 25,000 पर मन्त जीनम कैनिटर आपिसमें अप्लाइ कर सकते हैं आप इंडिन नर्सिंग थेरापी डिएंटी डिप्लोमा इन पंच करब मार थेरापी ऑफ दूरिशन टू यह और मौर अप्रूट वाए स्टेट एंड सेंटर गूर्मेंट आगे हम चलते हैं फिफ्ट पोस्ट हम देख लेते हैं जो की नर्सेस के लिए हैं इसमें टोटल बीस पोस्टे रहने वाल पोस बसी और गन्यूट आप इसमें एप्लाई कर सकते हैं आप इंटे नर्सिंग काउंसल और स्टेट नर्सिंग काउंसल के साथ आप रेइस्टर होने से यह आप पर एज लिमिट इसमें 55 यह दे रखी है यह जो विकेंसी है वो पीरिड ओफ इंगेजमेंट प्योर्डी ओन फिक्स डम बेसिस रहने वाली है जिसका की 10 और 3 यह कर रहने वाला है from the date of joining method of selection देख लेते हैं हम लोग आपका इसमें written test होगा जिसके की objective type question होंगे maximum marks इसमें 100 रहने वाले हैं जो की English language में आएगा हर correct answer के लिए आपको एक mark यानी 1 mark awarded किया जाएगा और इसमें किसी भी तरह की negative marking नहीं है wrong answer के लिए duration जो रहेगा आप written test का वो रहेगा 120 minutes तो यह काफी अच्छी diversity है कि इसमें किसी भी तरह की negative marking नहीं है आपने जो अपने self certificate certified certificate जो submit करे होंगे along with the copies of testimonials जो upload करे होंगे वो अपने साथ लिकर जाने होंगे with original documents and one set of photocopy भी आप अपने साथ लेकर चाहिएगा तो आपके लिए easy रहेगा at the time of document verification if the SCST, OBC, NCL, EWS disability certificate अगर आपका issue हुआ है English और Hindi के अलावा किसी other language में तो आपको वो self certified translate copy की submit करनी होगी English और Hindi language में देख लेते हैं हम लोग how to apply इस विकेंसी में apply करने के लिए आपको online apply करना होगा अगर आप किसी और other mode से apply करते हैं तो आपका form reject कर दिया जाएगा apply करने के लिए आपको जाना होगा जो भी information आपको दी जाएगी वो through SMS और email के द्वारा ही दी जाएगी after submitting application through online आपको अपने application form का print out ले लेना होगा और उसके साथ अपने certificate and documents की self attest copy आपको लगानी होगी और document and certificate verification की वक्त वो आपको वहाँ पर submit करनी होगी payment of application fees देख लेते हैं हम लोग undeserved EWS and OBC NCL candidate के लिए इसमें application fees 250 rupees and processing fees 236 rupees total fees आपको पे करनी होगी 486 rupees SC, ST, PWD and ex-servicement candidate के लिए इसमें application fees नहीं है बट आपको processing fees इसमें पे करनी होगी 236 rupees होगी total fees आपको जो पे करनी होगी वो 236 rupees आपको पे करनी होगी जो की non refundable रहने वाली है यह documents की list दे रखिया जो आपको submit करनी होगी इनकी file type और किस size में होनी चाहिए यह सब इसमें दे रखा है इसकी PDF आपको मिल जाएगी हमारे telegram channel पर link description में है जाकर join कर सकते हैं आपको download कर सकते हैं चलिया हम important state देख लेते हैं opening of online registration of application date and time 12th of May 2023 at 10.00 hours closing of online registration of application date and time 1st of June 2023 at 1700 hours last date of online payment of fee date and time 1st of June 2023 at 23.45 hours already registered and paid fee with time limit जो आपको इसमें दे रखी है वो है second of June 2023 at 700 hours तो यह कुछ important rates थी चलिए आप चलते हैं देख लेते हैं इनकी website पर जाकर हम कैसे online apply कर सकते हैं तो चलेंगे हम अपने chrome browser पर और Google पर हम search मार लेंगे NLC search मारते ही जो सबसे पहले result आएगा आप इस वक्त स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे आप उस पर click करेंगे NLC India Limited और इस पर जाकर आप careers का उपर देख रहे होंगे option इस पर हम click करेंगे तो यह हमको रेडारे करेगा अपने vacancy वाले पेश पर जो की current opening आप देख सकते हैं advertisement नंबर भी समें दे रखा है ग्यार आप आज तो हो जाते हैं इसका जो detail advertisement है वह आप यहां से download कर सकते हैं और apply करने के लिए आपको online apply नीचे देख रहा होगा इस पर हम दाकर click करेंगे देन हमको यह redirect करेगा अपने apply section पर जहां पर हम apply कर सकते हैं तो उसके लिए आप अगर existing user है तो आपको login करना होगा new user है तो आपको registration करना होगा तो यह login ID और password और अगर हम new user पर click करेंगे तो आप इस वक्त देख रहे होंगे आप तो यहां आपको registration करना होगा तो जो आपका SSLC marks sheet पे जो नाम है वो email ID और यह सब आप इसमें फिल कर देंगे फिल करने के बाद आप register हो जाएंगे register करने के बाद आपके सामने जो पेश खुल के आएगा वो application form का होगा जो आपको फिल करना होगा यह important dates नीचे भी show हो रही है आप इस पर देख सकते हैं मेरे द्वारा दी हुई information से आपको काफी help मिली होगी आप अच्छे से इसके लिए probation करें मेरी तरफ से आपको all the best and best of luck apply करने से पहले आप इनकी terms and condition अच्छे से रीड करीजेगा अगर आपको यह information करने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरू कीजेगा धन्यबाद